हेलो अटो लवर स्वागते आपका फिर से हमारे अपने अटो अपडेट यूटूब चैनल पे तो अपडेट टाटा की तरफ से आ रहे है कि टाटा ने टाटा टियागो ईवी का स्पोर्टी मॉडल लॉंज करने की तैयरी कभी है अटो एक्सपो दो हजार तेविश में टाटा मोटर्स ने कई कानसेप उलेक्ट्रिक कारो का खुलासा गिया है वही कंपनी ने अटो एक्सपो के तिसरे दिन अपनी यागो इवी बलीड़ एदिशन से परदा उठाया है Tiago EV Blitz को कमपणी ने अलग-अलग रंग और डिजाइन ट्रिक्मेंट के साथ पेश किया है ये कार पेश होते ही दर्शकों को खुब पसंद आ रही है इस कार में 315 किलोमेटर की जबर 10 रेंज मिलने वाली है तो आईए देखते क्या खास होने वाला है इस अपडेट में तो वीडियो को पूरा देखिए अगर चैनल पर नहे है तो फिज चैनल को सस्क्राइब गरिए ताकि आगे बे आपको ऐसी अपडेट मिलती रहे तो Tiago EV Blitz का डिजाइन स्टैंडर्ड मॉडल के समान है लेकिन इसे अलग लुग देने के लिए इसमें कुछ नए एलिमेंट्स दिये गए है इसमें ब्लैक विल आर्च, लो फ्रोफाइल टायर, ब्लेक आउट 15 इंच अलाव विल्स और बंपर पर हरिजन्टल लाइनिंग दी गई है कुल मिलाकर कमपनी ने ब्लीड्स एडिशन को स्पोर्टी लुग दिया है हाला कि इस एडिशन में कमपनी ने ब्ल्यू एक्सेंट को पूरी तरह से हटा दिया है इसके जगा पर इसमें हर जगा ब्लैक एक्सेंट दिये गए है कमपणी ने इसकी कीमत और launch के बारे में अधितारी जनकरी साजा नहीं की है लेकिन रिपोर्ट्स में इसके इस साल की पहले जमाई में launch होने की उमिद जताई जा रही है Tiago EV Blitz को टॉप मॉडल के तोर पर launch किया जाएगा और इसकी कीमत पी standard Tiago EV से अधित होने की उमिद है Tiago EV को दो battery pack option के साथ कुल साथ variant में उपलप्ट किया गया है इसकी कीमत 8.49 लाक रुपए से शुरू होती है 11.79 लाक रुपए तक जाती है वही अब Tata Tiago EV दो battery pack विकल 19.2 kvh और 24 kvh में उपलप्ट है Tiago EV के base variant by company ने 19.2 kvh battery pack का इस्तिमाल किया है वही top variant में 24 kvh battery pack का उपयोग किया गया है कमपनी ने दोनों battery pack मॉडलों को अलग अलग राहों को की जरूतों को ध्यान में रखकर आफर किया है अगर बात करें इसके रेंज की तो 24 kvh battery pack मॉडल की रेंज 315 km की है वही 90.2 kvh battery pack मॉडल की अधिक्तम रेंज 250 km की है फिलाल यह रेंज परिक्षन के आकडों के अनुसार है वास्ताइब की रेंज में बदला हो सकते है टाटा टियागो EV में कमपनी ने अपनी लेटेस्ट जिप्रान तकनिक का इस्तिमाल किया है इसमें कमपनी ने टीगोर EV और नेक्सन EV की तरह ही परमानेंट मैंगनेट सिंक्रोंस इलेक्ट्रिक मोटर का इस्तिमाल किया है अपनी पावरफुल एलेक्ट्रिक मोटर की बदलो टियागो ईवी केवल 5.7 सेकंड में 0 से 60 किलोमेटर की रफ्तार हसिल कर सकती है तो दोस्तो ए था एक छोटा सा अपडेट इस टाटा टियागो ईवी ब्लीड्स के बारे में अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजेगा चैनल पर नहीं है तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब करिएगा फिलार इस वीडियो में बस इतना ही मिलते है अगले वीडियो में जहिंद